Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि बिना कुकर और बिना इडली स्टैंड के भी idli kaise banaye जाए बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ मेरे पास इडली का बैटर है। इडली का बैटर जो दाल चावल से बनता है ये वही वाला है। आप सूजी की इडली की रेसिपी भी मेरे चैनल पे देख, देख सकते हैं और इसके साथ ही साथ में जो इसका बैटर बनाने का तरीका है वो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। साउथ इंडियन रेसिपीज़ की प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ आपको एकदम परफेक्ट इडली बैटर बनाने की विधि मिल जाएगी। तो जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ मैंने कढ़ाई में पानी रख दिया है आधा लीटर के लगभग और गैस को ऑन करके अब इसमें एक स्टैंड रख देंगे इस तरह से, या फिर स्टैंड को अभी आप हटा लीजिए, हम बाद में रख लेंगे, लेकिन मैंने आपको दिखाया है कि हम इस तरह से स्टैंड रख के बनाएंगे। अब यहाँ देखिए मेरे पास कटोरी है, तो कटोरी सभी के घर में होती है और मैंने छोटी कटोरी भी नहीं ली है, ये खाना खाने वाली मीडियम साइज़ की कटोरी हैं, ये सभी के घर में होती हैं। इडली वाला स्टैंड या फिर कुकर हर किसी के पास नहीं होता है, क्योंकि इडली का जो स्टैंड होता है वो भी सब कुकर में फिट नहीं बैठता है, एक स्पेशल कुकर में ही फिट बैठता है। तो इस तरह से आप कटोरी में जब इडली बनाएंगे तो काफ़ी बड़ी-बड़ी भी बना सकते हैं और बहुत आसानी से बिना टेंशन के भी आप बना सकते हैं। कटोरियों में मैंने तेल लगा लिया है और काफ़ी अच्छे से इन्हें ग्रीस कर लेना है। ऊपर और नीचे पूरी अंदर का जो हिस्सा है उसे आपको अच्छे से ग्रीस करना है, जिससे कि जब हम निकालें या डीमोल्ड करें तो ज़्यादा दिक्कत ना हो। और इसमें भी कटोरी में जब इडली आप बनाएंगे तो बड़े साइज़ में बन पाएंगे, यानी कि कम टाइम में ज़्यादा इडली बन पाएंगी और बहुत ही फूली फूली इडली बनती है, क्योंकि इसमें कटोरी में गहराई बहुत होती है। अब देखिए जब हमने कटोरी को ऑयल से ग्रीस कर लिया है तब यहाँ जो इडली वाला बैटर है इसे एक बार चम्मच से अच्छे से हिला देंगे, यानी मिक्स कर देंगे अच्छे से। और देखिए ये काफ़ी गाढ़ा होना चाहिए, ये अगर पतला रह गया आपका बैटर डोसा की तरह हो गया तो इडली नहीं फूलती है। कुछ इसी तरह का गाढ़ा गाढ़ा और फ्लफ़ी बैटर होना चाहिए, फूला हुआ, अच्छे से फर्मेंट किया हुआ। अब हम इसमें जो कटोरी लिया है हमने उसको हम एक तिहाई के लगभग भर देंगे या आधा के लगभग। देखिए मैंने चारों कटोरी में अच्छे से बैटर को भर लिया है। अब यहाँ पानी अच्छी तरह से उबल रहा है जैसा आप देख पा रहे हैं, तो हम ढक्कन खोलेंगे और इसके ऊपर स्टैंड प्लेस कर देंगे। तो इस स्टैंड को अगर बर्तन बड़ा है तो सीधा रख सकते हैं, मेरी कढ़ाई थोड़ी छोटी है तो मैंने स्टैंड को उल्टा रखा हुआ है। आप इसके ऊपर कोई छन्नीदार जो छेद वाली थाली रहती है वो भी ले सकते हैं, आटा छानने वाली छन्नी ले सकते हैं, कोई भी। अदरवाइज़ ये स्टैंड तो काफ़ी नॉर्मल है, हर किसी के घर में मिल जाता है। अब चारों कटोरियों को ऐसे रख देना है, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, और ढक देना है इसे और आंच को धीमा कर देना है। 10 से 12 मिनट तक हम इन्हें स्टीम कर लेंगे टाइम देख करके, या फिर हम बीच में चेक करेंगे। अब आप देखिए इडली कितनी ज़्यादा ऊपर फूल कर आ गई हैं।
इस तरह से एक चाकू या टूथपिक डालेंगे। अब देखिएगा कि ये बाहर एकदम अगर साफ साफ निकल रही, इसमें कुछ चिपका हुआ नहीं है, तो इसका मतलब है कि हमारी इडली कुक हो चुकी है। लेकिन मैंने इसे एक दो मिनट और पकाया है क्योंकि मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा अभी इसको पकाना बाकी है। इसके बाद में हम निकाल लेंगे इसे, टाइम नोट कर लीजिएगा आप, और इसे बाहर निकाल के कटोरियों को रख लेंगे। देखिए कितनी आसानी से स्टीम हो गई हैं और मैं भी आपको निकाल कर भी दिखाऊंगी। वैसे आपको साइड से ही समझ में आ रहा होगा कि ये कितना फूल गई हैं, ऊपर तक एकदम कर्व दिख रहा है उठा हुआ। तो जैसे ही हल्का ठंडा होगा एक बार हम इसमें फिर से चाकू या फिर ये टूथपिक डाल करके देख लेंगे। देखिए बिल्कुल साफ साफ बाहर निकल के आई है, इसका मतलब है कि इडली परफेक्ट पक चुकी है, कच्ची नहीं है बिल्कुल भी। अब कोई चाकू या चम्मच लीजिए, ऐसे पतला स्पैचुला जैसा लीजिए, उससे साइड्स को क्लीन करना है। अभी ये काफ़ी गर्म है, कटोरी देख भी रहे होंगे कितना धुआं उड़ रहा है। तो जब गर्म होती है तो निकालने में थोड़ी सी टूट जाती है ये नीचे, लेकिन आप इसे अगर दो तीन चार मिनट तक ठंडा होने देंगे तो ये परफेक्टली निकल कर आ जाएगी। देखिए हमारी एकदम सफ़ेद फूली फूली हुई कितनी बढ़िया इडली हमने कटोरी में बना करके तैयार कर ली। तो उम्मीद है कि ये आपको आइडिया पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और ट्राई कीजिए। अगर आपके पास में इडली स्टैंड नहीं है तो कटोरियों में बनाइए और फटाफट से खाइए। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आपके कमेंट का वेट रहेगा।